हेलो फ्रेंड्स, CBSE board के छात्रों के लिए सबसे बड़ी खबर, सबसे पहली खबर जो CBSE board के सभी छात्र ध्यान से देखेंगे, सबसे पहली अपडेट जो छात्रों की रिक्वेस्ट है कि ऑनलाइन EXAM को लिया जाना चाहिए, सिलेबस को रिड्यूस किया जाना चाहिए या तो मई के लिए EXAM को POSTPONED किया जाना चाहिए। ये स्टेटमेंट तो स्टूडेंट्स की है, लेकिन जो ये स्टेटमेंट भी सभी स्टूडेंट्स भली भांति देख चुके होंगे। CBSE board ने ऑनलाइन EXAM को लेकर क्या कहा है। CBSE board ने कहा है कि all student will get not equal facilities for online exam. यानी इसका मतलब सीधा सीधा ये CBSE board इस बात को मान रही है कि स्टूडेंट्स के पास इक्वल फैसिलिटीज़ नहीं है, सभी स्टूडेंट्स के पास ऑनलाइन पढ़ाई के लिए फैसिलिटीज़ नहीं है, तो इसलिए ऑनलाइन EXAM को नहीं लेंगे। लेकिन सवाल नंबर एक, सबसे पहला जो सवाल उठ रहा है, सवाल ये उठ रहा है, CBSE board को जब ये लगता है कि सभी स्टूडेंट्स के पास इक्वल फैसिलिटीज़ नहीं है इसलिए ऑनलाइन क्लासेस नहीं ले पाएंगे, तो CBSE board को ऐसा क्यों लगता है कि CBSE board के सभी छात्रों के पास जो मार्च के बाद स्कूलें बंद है तो वो उनके पास यानी EXAM के समय पर उनके पास फैसिलिटीज़ नहीं है, लेकिन क्लासेस की बात आएगी तो मार्च से उनकी पूरी पढ़ाइयाँ हो चुकी है और वो मई में EXAM देने के लिए यानी फरवरी में EXAM देने के लिए, मार्च में EXAM देने के लिए वो प्रिपेयर है। ये साथ जो सवाल जो है CBSE board के छात्रों द्वारा पूछा जा रहा है, ये रियलिटी है, यानी ये सवाल पूछा भी जाना चाहिए क्योंकि CBSE board ऐसा क्यों मान सकती है, CBSE board ऐसा कैसे मान सकती है कि EXAM के लिए उनके पास ऑनलाइन फैसिलिटीज़ नहीं है लेकिन क्लास के लिए उनके पास प्रॉपर फैसिलिटी थी। ये बातें हैं, मैं आपको और भी फ्रेंड्स में बड़ी बड़ी आपको अपडेट देने वाला हूँ। बड़े क्वेश्चन हैं जो सवाल जो उठ रहे हैं और एजुकेशन मिनिस्टर यानी शिक्षा मंत्री जी को लेकर भी बड़े ऑब्जेक्शन उठे हैं, तो उसको लेकर भी मैं आपको अपडेट दूंगा। लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले मैं आपको बताता हूं, फ्रेंड्स Unacademy का असेंड नाम से एक प्रोग्राम चल रहा है, तो यहाँ पे आप देखेंगे Unacademy प्रेजेंट असेंड। यहाँ पे देखिए Unacademy जो छठी से बारहवीं के छात्र हैं यानी Class 6 टू 12 के लिए All India Championship आयोजित कर रहा है। फ्रेंड्स देखिए बेसिकली होता क्या है, Class 6 से 12 की एक ऐसी स्टेज होती है छात्रों को जहाँ पे छात्रों को बस ये लगता है कि हमारे लिए बस सिलेबस कंप्लीट करना है, सिलेबस कंप्लीट करना है और फाइनल में हमें EXAM देना है और हमें सिक्स टू सेवन में जाना है, सिक्स पास करके सेवन में जाना है, एट पास करके नाइन में जाना है। लेकिन उसके अलावा उन्हें कई सारी जो चीज़ें होती है, EXAMS होते हैं, उनके बारे में उसे पता ही नहीं होता। तो देखिए फ्रेंड्स क्या होता है कि बेसिकली Unacademy असेंड है, ये एक टेस्ट आयोजित करने वाली है। इसका जो टेस्ट होगा छः दिसंबर को होगा। आप लोग इस बात को समझिए क्योंकि सबसे अच्छी मैं आपको बातें बता रहा हूँ जो Unacademy प्रोवाइड करा रहा है छठी से बारहवीं छात्रों के लिए। Unacademy जो है असेंड के प्रोग्राम के तहत All India Championship आयोजित कर रहा है जो छठी से यानी Class 6 टू 12 के छात्रों के लिए आयोजित कर रहा है। इसका लिंक फ्रेंड मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। तब आप, आप जानिए कि इसे आपको यहाँ पे टेस्ट में शामिल होने से क्या फ़ायदा है और ये यानी कि हम क्यों कह रहे हैं कि ये जो छठी से बारहवीं यानी Class 6 टू 12 के जो छात्र हैं सभी स्टूडेंट्स के लिए बेहद जरूरी है इस टेस्ट में Enroll करना। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स अगर आपको सिंपली एक टेस्ट देना है, यानी कि मैंने दिखाया छः दिसंबर को टेस्ट होगा जिसमें आपको सिंपली टेस्ट देना है और अगर आप जीत जाते हैं यानी कि आपका टेस्ट जो है काफ़ी अच्छा रहता है और आप यहाँ पे जीतते हैं तो आपको पाँच लाख तक का स्कॉलरशिप दी जाएगी। और एक और तो और फ्रेंड्स इस जो टेस्ट होने वाला है पूरी तरीके से फ्री होने वाला है।
तो मुझे लगता है कि क्लास सिक्स से ट्वेल्थ के सभी छात्रों को एक फ्री हो में, यानी कि फ्री में एक Unacademy आपको टेस्ट प्रोवाइड कर रहा है, जिसमें आपको केवल आपको टेस्ट देना है और टेस्ट में अगर आप जीतते हैं तो पाँच लाख का आपको Unacademy जो है आपको असेंट प्रोग्राम के तहत आपको पाँच लाख का स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाएगी। तो इतना कुछ आपको केवल फ्री में मिल रहा है छठी से बारहवीं छात्रों के लिए, तो इससे बेहतर क्या हो सकता है। और वो भी हम बात करें तो केवल आपको एक टेस्ट देना है, टेस्ट जो है आपको छः यानी छः दिसंबर को आपको टेस्ट देना है और आपका टाइमिंग जो है सुबह ग्यारह से लेकर रात बारह बजे तक, यानी आप जब भी फ्री होते हैं तो आप बीच में टेस्ट दे सकते हैं। सुबह ग्यारह से लेकर रात को बारह बजे तक आप जब भी फ्री होते हैं तो छः दिसंबर को आप टेस्ट जरूर से जरूर दीजिएगा। फ्रेंड्स, ये Unacademy की तरफ से सबसे अच्छा है, केवल आपको टेस्ट देना है। और अगर आप यहाँ पे स्कॉलरशिप विन करते हैं तो आपको पाँच लाख तक का स्कॉलरशिप भी दी जाएगा। तो इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो वहीं अगर आप Unacademy पे और भी अपनी पढ़ाइयों के लिए प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा सीखे टेन को कोड इस्तेमाल करने पे। तो अगर आप लेना चाहें तो सीखे टेन को इस्तेमाल करेंगे तो आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी मिलेगा। तो आप लोग इसका लिंक मैंने आपको फ्रेंड्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहाँ से एक बार जरूर से जरूर अभी से इनरोल कर लीजिए, क्योंकि आपको छः तारीख को टेस्ट है लेकिन आपको पहले ही इनरोल करना होगा। तो जल्दी से जल्दी आप पीछे ना हो, यानी कि टेस्ट की जो आपकी सीट्स है वो फिल आउट ना हो जाए, इससे पहले आपको इनरोल कर लेना है। इसकी छात्रों की राय थी और रिक्वेस्ट जो की गई थी एजुकेशन मिनिस्टर को की गई थी। एजुकेशन मिनिस्टर जी को क्यों की गई थी, उन्होंने साफ साफ कहा था कि हम एग्जाम को कब कराएंगे, इसको लेकर आप लोग से सजेशन मांगा था जो दस तारीख को लाइव आएंगे। लेकिन इसको जो सजेशन जो है एजुकेशन मिनिस्टर ने मांगी और फैसले जो है CBSE board ने दे दी, यानी कि एजुकेशन मिनिस्टर ने एग्जाम को लेकर राय, राय मांगी, स्टूडेंट्स ने अपने राय भेजे और फैसले CBSE board ने दे दिए कि सभी स्टूडेंट्स के पास इक्वल फैसिलिटीज नहीं है, इसलिए ऑनलाइन क्लासेस को नहीं ले सकते। लेकिन इस बात को यानी CBSE board को लगता है कि एग्जाम के लिए सभी स्टूडेंट्स के पास फैसिलिटीज नहीं है, लेकिन क्लासेस के लिए जरूर फैसिलिटीज होगी और उनकी पूरी तरीके से सिलेबस कंप्लीट होगी। इसका जो सीधा सीधा मतलब ये है कि CBSE board इस बात को मान रही है कि ऑनलाइन क्लासेस जो है छात्रों की पूरी तरीके से लॉस हुई है। CBSE board भले ही इस बात को क्लियरली ना कहे, क्योंकि आपको एक बात और भी समझना होगा, आपको एक बार शुरू से समझाने की कोशिश करता हूं। आपने देखा होगा जब सीबीएसई सबसे पहली अपडेट जो CBSE board के एग्जाम को लेकर निकल आ रही थी, सबसे पहले एग्जाम लेकर जो सिलेबस को लेकर आया था कि मैम एग्जाम डिले कर रही है CBSE board, सिलेबस कर रही है, लेकिन CBSE board ने क्या कहा, सिलेबस को लेकर मना कर दिया था, लेकिन एग्जाम पर उन्होंने कुछ नहीं बोला था। दूसरी बात है जो फिर से निकल के आई थी CBSE board को लेकर, दूसरी बात ये निकल के आई थी कि एग्जाम को मई में कराया जाएगा और आपकी प्रैक्टिकल एग्जाम जो है प्रैक्टिकल एग्जाम जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। तो इसको लेकर CBSE board ने प्रैक्टिकल एग्जाम को मना कर दिया था, लेकिन एग्जाम यानी एग्जाम पर लेकर फिर भी वो चुप रही थी। और थर्ड स्टेटमेंट ये निकल के आई थी कि एग्जाम जो है वो आपके मई में कराए जाएंगे और ऑनलाइन होंगे, ऐसा छात्रों की रिक्वेस्ट थी एजुकेशन मिनिस्टर से, नॉट सीबीएसई से। यानी कि एजुकेशन मिनिस्टर ने राय मांगे थे तो छात्रों ने राय दी एग्जाम को लेकर, लेकिन CBSE board ने कहा ऑनलाइन एग्जाम नहीं होंगे क्योंकि छात्रों के पास इक्वल फैसिलिटीज नहीं है, लेकिन वो मई में एग्जाम्स को लेकर फिर भी वो चुप रही। तो यानी कि CBSE board को लेकर जो है अभी तीन बार जो है बड़ी बड़ी जो अपडेट्स है यानी छात्रों को लेकर लगातार रिक्वेस्ट उठ चुकी है, जिसमें तीनों बार CBSE board ने सेकेंड वाले को मना कर दिया है, लेकिन एग्जाम पर यानी मई में एग्जाम को लेकर अभी भी चुप है। इसका मतलब आप सीधा सीधा समझ सकते हैं, ये स्टेटमेंट एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट आप मानिए, क्योंकि इस स्टेटमेंट को देखेंगे इस स्टेटमेंट से ये चीज़ साफ साफ क्लियर होता हुआ दिख रहा है कि CBSE board को भी ये कहीं ना कहीं लगता है कि ऑनलाइन पढ़ाई है, यानी कि ऑनलाइन की जो फैसिलिटीज़ है वो सभी स्टूडेंट्स के पास इक्वल नहीं है। और CBSE board भी इस बात को साफ साफ मान रही है कि मई के बाद यानी मार्च के बाद से ही अब के स्कूलें बंद है, मार्च से लेकर अभी दिसंबर तक छात्रों की कितनी तैयारियां होगी और वो कितने प्रिपेयर होंगे मार्च में अगर एग्जाम को ऑन द टाइम लिया जाता है तो देने के लिए। ये और ये भी बात साफ साफ क्लियर होती है कि स्टूडेंट्स को फिजिकली क्लासेस यानी ऑफलाइन क्लासेस की कितनी ज़रूरत है। ये स्टेटमेंट ही सब कुछ बता रहा है। लेकिन जो सबसे बड़ी बातें जो है, छात्र लगातार CBSE board से सवाल पूछ रहे हैं और एजुकेशन मिनिस्टर से भी ये लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं कि ऑनलाइन एग्जाम को लेकर, यानी कि एजुकेशन मिनिस्टर ने अभी कोई फैसले नहीं दिए हैं क्योंकि उनके 10 तारीख के फैसले आएंगे। तो ये छात्रों द्वारा एजुकेशन मिनिस्टर से पूछा जाने लगा है जब CBSE board ने इस बात को लेकर ऑनलाइन एग्जाम को लेकर मना कर दिया। ऑनलाइन एग्जाम को लेकर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पक्ष में थे, लेकिन ये पूरी तरीके से बोर्ड एग्जाम्स को लेकर छात्रों की राय थी। ये छात्र लगातार रिक्वेस्ट कर रहे थे, आप लोग भी ऑनलाइन एग्जाम्स को लेकर कई सारे छात्र जो है सहमत भी होंगे, तो कई सारे छात्र ऑनलाइन एग्जाम नहीं चाहेंगे, वो चाहेंगे कि फिजिकली यानी कि हम पेन पे, पेन और पेपर से ही आपकी हमारी क्लासेस हो। तो ये छात्रों की राय थी, लेकिन जो सबसे बड़ी बात है, जो सवाल जो उठ रहा था वो मैंने आपके सामने पेश किया।